कानून व्यवस्ता और इस पे हम हमेशा बहुत ज़्यादा फोकस रखते हैं इसके अतरिक हमारा जो इन्वेस्टिगेशन पार्ट है वो भी एक महत्पोंट पहली है कि जिसका कोई भी कंप्लैन रिजिस्टर हुई है कोई केस रिजिस्टर हुआ है उस पे सीनियर लेवल पे लॉइन और में वी आई पी डूटी में अलग अलग जो पुलीस प्रशासनिक व्यवस्ता हैं होती उ जो पुलीस मुख्यालेने विदिक रूफ से जो निर्देश दिये गए हैं उनकी कडाई से पालना हो ताकि जो आदमी वैत्यत आया है उसकी समय पे जो भी इन्वेस्टिगेशन है जो भी जांच होनी है वो और उसको नियाय मिल सके नियाय लेके माद्यम से तो इस पे भी ह पूरा प्रयास करेंगे पुलीस फोर्स में कई बार कुछ तत्व ऐसे होते हैं जिनकी वज़े से पूरे विभाग को कई बार असहस्ता महसूस करने पड़ती है तो इंटरनल विजलेंस पुलीस विभाग के अंदर इंटरनल विजलेंस पे भी काम किया जाएगा जो कोई प प्रादिक तत्वों से शाठ हाट रखते हैं या अपने करते वे मेलापरवाई बढते हैं या अनुसासन हिंता करने के आदी हैं ऐसे कर्मियों को चिंहित करके उनके खिलाफी सक्कारवाई की जाएगी उसमें भी कोई उसानूबूती नहीं रखी जाएगी लेकिन सेम टाइम में जो टीम बावना से काम करते हैं मेजर्टी ओफ पुलिस फोर्स उसी तरह कारे करता है उसमें जो अच्छा काम करते हैं अपना पूरा डेडिकेशन से काम करते हैं तो ऐसे लोगों को हम पूरा एक पुलिस परिवार की तरह एक टीम की तरह हमेसा सपोर्ट भी करेंगे और पूरा समान रखा जाएंगा, उनका फ्याल रखा जाएंगा, एक इस्यूज हमारे पुलीस फोर्स के कमांड एंड कंट्रोल लेटेट रहता है, कि हम जब भी कहीं लोयर अडर होता है, कई इस्यूज होते हैं, तब हम किस तरीके से उसको डील करते हैं, किस हाईरार्की के डिसिप्लीन के लिए क्या-क्या प्रसिक्शन चलाए जा रहे हैं, जो स्टाप है उसको क्वालिटिवली अलग-अलग फील्ड की जानकारी देने के लिए क्या इंपूट दिये जा रहे हैं, उन चीजों को भी मॉनिटर करने का प्रयास किया जाएगा, ताकि कमांड एंड क सवेंदन सील और समर्पित पुलीज प्रशासन है, उसको हम जादा से जादा ससक्त करें। आत्मक रूप से मेहसूस करें, कि आदमी किस परहसानी से गुज़र रहा है या उसके सात में जो गटना गटित हुई है, उसका उसका उसके कितना परवाव कड़ रहा है, कि मिंगिए हम उसकी समझ्च को पूरी ततपरता से और पूरे समर्पित बाव से डील करें, ताकि जब वो हमारे पास आए जो अपिक्सा लेके आया है कि मेरिट पे नया एकोन कारवाई हो वो हम तत्काल रूप से करें इसके लिए मेरा ये प्रियास रहेगा कि हमारे थाने लेवल पे जो हमारी पब्लीक डिलिंग है उसमें भी हम कुछ ऐसे इन्नोवेटिव चीजें करें या उस इसे की आम आदमी जो ठाने पर आता है मौस्टली पुलीस में राप्रिया जिसको पुलीस की शेवाउं की आवशिकता होती वो ठाने में संपर्ख करता है हमारा पुलीस स्ट है वो लोकल यूनेट है तो वहां पे उस आदमी की suivre आमने के साथ जो सम्मान है उसको मैंटन क्योंकि सामानिता कई बार यह सुनने में आता है कि ठाने पर आदमी जाता है उसकी रिपोर्ड दर्द नहीं होती है इस समंद में राजसरकार ने प्री रेजिस्ट्रेशन के निदेश दे रखे हैं तो उसकी कंप्लाइंस हो रही कि नहीं हो रही है फिर उस व्यक्ति की जो भ पाएगा नहीं हो पाएगा वह सुनिष्ट नहीं हो पाता है तो यह प्रयास रहेगा कि ठाना लेवल पे जो भी व्यक्ति आये उसके गरिमाब के साथ में सिस्टाचार के साथ में उसकी पूरी बात को सुना जाए उस पर जो भी तवरित एक्षिन है वह करने का प्रीस परिद्धन सीजिता के साथ में और प्रात्मिक्ता पर कारवाई करें तो उस पे हम फोकस करेंगे उस पर प्रेवेक्शन है वो संभागले उल से हम कोशिज करेंगे कि और अच्छा हो इसके अतिरिक करत्मिक काओं में हार्ड कोर पेसवर जो अपरादी है जिनकी वजह से आम जन्ञ में बेह मेसूस होता है असुरिक्षित मेसूस करते हैं ऐसे लोगों को जो चिनिःत हुए हैं और जो चिनिःत नहीं हुए उनको भी चिनिःत करने का प्रयास किया जाएगा उनके खिलाब फ तक कारवाई की जाए इसके अतरिक्त पुलिस मुख्याले द्वारा जो अलग-अलग छोटे कस्बे हैं बड़े कस्बों में भी हम प्रयास करते रहते हैं वहां जंजागरुता के बेश पे समाधान भी होते हैं कई छोटे कस्बे हैं वहां पर ट्राफिक रिलेटेड समश्या नहीं बहुत रहती हैं वहाँ पर मुख्याले द्वारा जो इस साल की प्रात्मिक्ता हैं उसमें उसको भी एक प्रात्मिक्ता के रूमें तिन्हित किया गया है कि अग्भी सब्ध्यूजन लेवल के बड़े कस्बेश जहां ट्राफिक रिलेटेड समश्यां ज्यादा रहती उस पे हम जितने उपलब संसादन हैं उनका सही सदुप्योग करके हम व्यवस्ता सुनिश्ट करें ताकि आम जन को वहां कोई कठीनाई नहीं हो इसके अतरिक प्रिवेंटिव पुलीशिंग हमारे पुलीश की जो सक्सेस होती है उसके लिए बहुत महत्पॉंदा है जिसमें नेमित गस्ट, इवनिंग गस्ट, कात्री गस्ट, नाके बंदी, सर्प्राइज चेकिंग जो आध्तन अपरादी है या जो सामन अपराद कारित होने के शित्र है वहां पे विजलेंस बदाना इन इस्यूज को लेके भी रेंज लेवल पे अलग लग जिल्लों में वैवस्ताइं की गई है उसके लिए परक्रियाइं सुनिश्चित की गई है उनकी भी एक संभाग इस तर पे समिक्षा की जाएगी सारे एस्पीज हैं उनसे चचा करके और तो चाहे कुंबलगर्ड हो चितोड हो देपोर हो तो जहां भी प्रेटन ज्यादा रहते हैं वहां पे उनको एक सुरुक्षा की भावना मैसूस हो उनको हम सुईधाद हैं कि उनको किसी तरह का परिशानी नहीं हो उसके लिए भी हम जो भी अपरक्सित रवस्ताएं हैं उस पिट टाइम में जो पुलीस ने जिस तरह से काम किया है लोगों में उसके पुलीस के प्रती बहुत विश्वास बढ़ा है और यह समान बढ़ा है कि भी पुलीस है वो आम जन्म के लिए समर्पित बाव से कारिक ने हम उसको और मजबूत करने का प्रयास करेंगे हमारे पुलीस प्रशासन देश करेंगे तो अपना पहले ही मंतवे बताया था कि हम जन्द सहबागिता पे बहुत फोकस करेंगे जन्द समवाद पे बहुत फोकस करेंगे तो मेरी कोशिस यह रहेगी कि आदिवासी जो बाहुल्यक सेत्र है वहां पे हम उन्हीं के लोगों से जाक आजिक समयलन होते हैं उनमें जाएंगे और हम उनसे ही बात करके उनी के माद्यम से उनी के नित्रत्तु में हम सहयोग में रहेंगे उनकी चाहे कोश समझ जाए हैं कुछ खूप रताएं हैं जो भी है उस पे उनसे राय लेके उनकी भावना के अनुरूप सबी लोगों को सा पागिया आयुक महुदे है इस्तानी अजिला कलेक्टर है उनसे हम कोडिनेशन रखे और उस पार्ट भे भी जो भी हमारे पास फीड़बेक आएगा हम उनसे शेयर करेंगे पुलीस और प्रशासन दोनों मिलके आदिवासिक शिवत्र रिलेटर जिती भी समझ आए हैं वहा इसके अतिरेक्त हमारा जो पूरा संभाग है वो अलग-अलग दृष्टी से कानुन वेश्टा की दृष्टी से समेंदन सील है परेटन की दृष्टी से बहुत ही महत्पॉन है तो इन परिष्टितियों को ज्यान में रखते विए शित्र वाई जहां जिस तरह की समझिया ह उसमें हम जन सभब आगीता को बढ़ा हैं जनतासा हम समांद करने का प्रियास करेंगे और मेरी कोशिस रहेगी और जल्दी ही हम इस तरह का एक खौर्मЕल प्रक्रिया शुरू करेंगे अबियान सा शुरू करेंगे जिसमें não केवल मेरे इस तरह पर जिला इस तरसे सरकल इ अपना मंतविय, अपने सुजाव, अपनी समस्याओं को वहां नहीं बता पाते हैं, क्योंकि वो उसमें लिमिटेड पार्टी सिप्विशन है, हमारा प्रयास रहेगा है कि हम open, सभी जो, जिस सियत्र में हम जाएं, वहां के सब तरह के लोग, सब वर्गों के लोग, गया पारवर्ग है, किसान वर्ग है, मजदूर वर्ग है, टैक्सी यूनिन है, जो भी है, सब लोगों को हम बुलाएं, उसमें जो भी आपाएं, उन से हम सवान करें, उनकी क्या समस्याएं हैं पुलिस परशासन को लेके उन समस्याओं पे हम जो भी समादान है जो कारवाई की जाने हैं वो करें और उसमें उनकी भी अगर सहबागीता की आवशक्ता हो उनकी शहयोग की जरूत हो तो हम उनको भी उसमें सामिल करें तो हमारा प्रयास रहेगा कि हम जो इस तरह की issues है चाहे line order related है चाहे सामाजिक सामज़स्य related है चाहे ऐसे व्यवस्ता related है जिसे की traffic की व्यवस्ता की समश्या है कोई particular इस्थान है वहाँ पे कोई अपरादी तक तो ज्यादा सक्रिये है उनके समाधान का मसला है तो वहाँ पे ह हम कोशिश करेंगे कि सब लोगों को सामिल करें और न केवल कुलीश और प्रशासन का आपस में सहयोग बढ़ाएं बलकि समाज के हर वर्ग में भी आपस में समझज़स्य बढ़ाएं विस्वास बढ़ाएं ताकि कोई भी समश्या हो उसकी वहां के लोग है वहां के जो अल पागिता को बढ़ाएं और उस बेश पे पुलीसिंग रिलेटर जित्ते भी मसले हैं पुलीस की जो सेवाएं हैं उनमें हम गुणात्मक सुधार करें